दोस्तो आज मैं आपके लिए बहुती चवर्दस वीडियो लेकर आया, रोज सुबह नहाने से पहले बोले ये शक्तिशाली मंतर, दुनिया होगी कदमों में, चैसा चाहोगे वैसा ही होगा, जै बजरंग बली दोस्त, आपका हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है, दोस्तो आज हम आपको बताएगे एक बहुती खास मंतर के बारे में, जो आप रोज उठते ही नहाने से पहले प्रयोग करते हैं, दोस्तो जीवन में कभी-कभी ऐसा समय आता है, जब आपको लगता है कि आप समस्याओं से पूरी तरह गिर गए हैं, आपके चारो और समस्याओं ही स सकते हैं, इसके बहुती चादा कजब के फायदे हैं, आपको जरूर मिलेंगी, यह ना सिर्फ एक बाधाओं को दूर करता है, बलकि हर प्रकार की दुश्मन को भी साम करता है, इसलिए लक्षमी जी को भी प्रसंद करने में आपको शायता मिलती है, और लक्षमी जी की आवित्र मंत्र का प्रयोग करना चाहिए, जिस तरीके से आज हम आपको बताने वाले हैं, उस तरीके से यह आप उसका प्रयोग करना चाहिए, काफी लोगों के जीवन में बहुत ज्यादा नेगेटिविटी होती है, जिसकी वजए से उनके दिमाग में हमेशा गलत खयाल और नेगेटिव विचार आने लगते हैं, कुछ चीज पहले से तो बिगडी होती है, और आप उन्हें अपनी नेगेटिव विचारों से और भी ज्यादा दिगाड लेते हैं, तो इसलिए उसको कभी भी आप नेगेटिविटी से ना सूच करके, जो चीजे हम आपको बता हैं, आप उन्हें जरूर करें, जिससे आपके जीवन में सभलताएं आपको और आपकी मनो कामना भी पूरी हो सकती है, तो दोस्तों आपको ये मंत्र रोज सुबह के समय नहाने से पहले जाब करना है, अपने बैड पर बैठे हुए भी आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते है जब भी आपकी आँख उलती है, तभी आपको इसका जाब करना है, जब भी आप सुबह उटते हैं, कभी भी अपना चेहरा किसी भी आईने में नहीं देखना चाहिए, और किसी व्यक्ति का चेहरा भी आपको नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इससे नकारत्मक पूर्जा आ लगती है और आपके विचारों और खयालों मेंसा ही negativity अपना लेती है। इसलिए कभी भी अपने आपको नहीं देखना चाहिए। उटते ही कभी आइना यंदर पर आपको नहीं देखना चाहिए। और ना ही किसी और व्यक्ति को देखना चाहिए। बलकि उटते ही सिर्फ अपने दोनों हाथ के हतेलियों को देखना चाहिए! आपने दोनों हाथों hmm को मिलाकर हतेलि की जेखा को देखा करें उसके बाद अपने फेस पर इन हतेलियो से एक घड़ दे... इसी प्रकार बस आपको रोज उठने की आदत बनाने चाहिए दोस्तों ऐसा करने के बाद आप इस मंत्र का जाप मन्ड में कर सकते हैं यह मंत्र ज्यादा सकतिशाली है इसके बहुत ज्यादा गजब के फाइदे आपको मिलते हैं मंत्र इस प्रकार है अगर आप यह रख ले तो और भी आपके लिए अच्छा होगा दोस्तों अगर आपको यह मंत्र याद नहीं रहे पाता है तो आप एक कागज पर लिख करके इसे अपने तकिये के नीचे भी रख सकते हैं ताकि सुबह उठते ही आप इस मंत्र का जाब कर सके लेकिन दोस्तों तीन-चार दिन पहले से ही यह आपको बहुत अच्छी तरह से याद भी हो जाएगा यह मंत्र महाविश्णू नर्सिंग भगवान का है जो कि बहुत ही चादा पावर्फुल है इस मंत्र का कितनी देध भी आप बैड़ पर बैठे हुए जाब कर सकते हैं बस 18 बार यदि आप जाब करते हैं तो भी आपके लिए बहुत फाइदेमन्द है आप बैड़ पर बैटे हुए इस मंत्र को पढ़ ले अपने दिन की शुरूआत किसी मंत्र से करे और खुद दे करके हर तरब से सुख और समर्दी आकरशित होने लगती है जो भी चीजें आप करना चाहते हैं या मनो कामना है तो इस मंत्र से जरूर ही वह पूरी हो जाती है आपको कोई भी चीज आसाने से परेशान नहीं कर पाती है कोई भी नेगेटिव खयात विचार से आपका मन आगे बदलना किस प्रकार से शुरू हो जाता है इस मंत्र के बहुत ही ज्यादा गजब के फाइदे हैं जो आपको हर रोज मिलने लगते हैं रोज इस प्रकार मंत्र का जाब करने से आपकी सभी बाधाएं दूर हो जाती है और आपके कारण में आपको सबलता मिलने लगती इसका प्रयोग करें दोस्तों आशा करता हो कि आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी तो आप कमेंट में जय बजरनकली जुरू लिगें अगर आपको इससे कुछ जानकारी मिली हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भोलें जय बजरक वली अवश्य लिखें हम आपकी साहिता करेंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें और साथ ही बैल के बटन को जरूर दवाएं सभी जानकारी आपको सही समय पर मिल सकें इसलिए दोस्तों साथ में दिये